आर एफ साइन थीटा के फॉर्म में भी लिख सकते हैं, क्योंकि ये क्या है, एक स्केलर क्वांटिटी नहीं है, एक वेक्टर क्वांटिटी है। ठीक है, हाँ। तो जिस पॉइंट के अबाउट आप लोगों को torque निकालना है उस पॉइंट से आर वेक्टर की तरफ उंगलियां करें और फोर्स की डायरेक्शन में घुमाएं। तो बताइए क्या मैं फोर्स की डायरेक्शन में घुमा सकता हूं? नहीं। तो क्या उंगलियों को ऐसे करना पड़ेगा? हाँ, फोर्स उधर लग रही है तो फोर्स की डायरेक्शन में उंगलियों को घुमाया, अंदर की तरफ मेरे torque की डायरेक्शन जो है वो आ चुकी है। तो ध्यान देना, सबसे पहली वैरायटी आपसे पूछी जाती है जिसमें आपसे यूज किया जाता है tau is equal to R cross F directly. इसका मतलब क्या हुआ, पहले पूछा भी गया है, डेटा चाहे मैच ना करे पर आप लोगों को सवाल करना आना चाहिए, क्योंकि एग्जाम में जो आपका सवाल आएगा वो बिल्कुल एज it is सवाल आएगा, मतलब concept सेम होगा। तो आप लोग अब मेरे को ये बताएंगे कि मुझे ऊपर से कितनी फोर्स लगानी पड़ेगी जिससे कि इसकी बैलेंसिंग हो जाए। जल्दी बताओ, how much force should I apply from the top जिससे कि बैलेंस हो जाए। बोलो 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 बोलो। नमस्कार प्यारे प्यारे बच्चों, मैं निपुण मित्तल आपका स्वागत करता हूं आपकी इस सीरीज में जिसमें आज हम लोग बात करने वाले हैं चार नंबर पक्के करने की फ्रॉम the topic torque. तो torque नाम का जो concept है ये हम लोग पढ़ते हैं system of particles and rotational motion के अंदर, जिसे आप लोग रिजिड बॉडी डायनामिक्स के नाम से भी जानते हैं, है ना। हम लोग नॉर्मली उसे रोटेशनल मोशन बोलते रहते हैं। तो आइए बिना किसी इधर उधर की बात को किए हम लोग रोटेशनल मोशन में torque का concept जो है उसको शुरू करते हैं। तो let us see torque के अंदर आखिर होता क्या है। तो इसको बहुत ध्यान से समझना होता है। देखो torque एक ऐसा concept है जिसको अगर हम लोग समझ गए तो देखो ये मान के चलो कि एग्जाम के अंदर कहीं ना कहीं इसका concept जो है वो यूज हो रहा होता है। तो इसीलिए बहुत ध्यान से इस वाले concept को एक बार समझ लो, देख लो, जिससे आपको कोई दिक्कत ना हो आगे। समस्या जो है इस टॉपिक से एकदम ऐसे दूर हो जानी चाहिए जैसे मतलब आपको लगे कि ये सवाल तो आना चाहिए एग्जाम के अंदर जिससे मैं सही कर दूं। ठीक है, तो let's talk about torque. तो अगर मान लो मुझे किसी पॉइंट ओ के अबाउट torque निकालना है किसी पॉइंट पी पे जिस पर फोर्स कुछ इस प्रकार से लग रही थी, इन that case हम बोलते हैं ओ से लेके पी तक का जो हमारा वेक्टर होगा that vector is R R vector. और जो torque डिफाइन होता है अबाउट ओ, कैसे लिखा जाता है इसको, torque अबाउट ओ, उसकी वैल्यू होती है हमेशा आर क्रॉस एफ। ठीक है भाई, हाँ, वैल्यू हमेशा क्या होगी, आर क्रॉस एफ। इसके बारे में ध्यान रखें। अगर हम लोग डेफिनेशन समझना चाहते हैं torque की तो सिंपल सी डेफिनेशन है, जो रोटेटरी इफेक्ट आता है फोर्स लगाने से। जैसे मैंने फोर्स लगाई तो पेन आगे चल गया, अब मैंने फोर्स इस पे ऐसे लगाई तो ये घूमा, है ना। मैंने इसको ऐसे पकड़ा और फिर हल्का अपने हाथ को इधर से हल्का किया, यहां से पकड़ रखा है तो फिर से घूमा। तो ये जो रोटेटरी इफेक्ट आ रहे हैं ना फोर्सेस के कारण, इन रोटेटरी इफेक्ट को हम लोग torque के थ्रू पढ़ते हैं। तो अगर मैं torque को डिफाइन करूं तो ये क्या हो गया बेटा, रोटेटरी इफेक्ट।
ऑफ फोर्स। ठीक है भाई, तो जैसे ही हमें ये वाली बात समझ में आती है तो हम लोग डायरेक्टली torque की जो वैल्यूज हैं उसकी बात करने लगते हैं और torque की वैल्यू आर क्रॉस एफ से हम लोग डिफाइन करते हैं। ओ पॉइंट के अबाउट लिखना है और पी पॉइंट के ऊपर फोर्स लग रही थी तो आर का हेड हमेशा वहीं रखेंगे जिधर आपका फोर्स लग रहा होता है। ठीक है, तो आर वेक्टर का हेड हमने उसी डायरेक्शन में रखा है। अगर ध्यान से देखा जाए तो ये आपका आर वेक्टर और एफ वेक्टर अगर टेल टू टेल कनेक्ट करूंगा तो ये एंगल इनके बीच का थीटा हो जाएगा। इन that case जो हम लोग torque का मैग्नीट्यूड लिखने जाएंगे तो हम लोग इसे आर एफ साइन थीटा के फॉर्म में भी लिख सकते हैं, क्योंकि ये क्या है, एक स्केलर क्वांटिटी नहीं है, एक वेक्टर क्वांटिटी है। ठीक है, हाँ, तो यहां पर डायरेक्शन भी देनी पड़ेगी। तो हम डायरेक्शन कैसे देंगे? डायरेक्शन देंगे हमारे राइट हैंड थंब रूल से, वेक्टर की डायरेक्शन। तो इस बात को ध्यान रखें कि ये एक वेक्टर क्वांटिटी है और वेक्टर क्वांटिटी का डायरेक्शन देना पड़ता है। डायरेक्शन हम लोग किसके थ्रू देते हैं, जल्दी बोलो। डायरेक्शन देते हैं सर हम लोग राइट हैंड थंब रूल से। ठीक है, हाँ, अभी जब मैं आपको बताऊंगा कि राइट हैंड थंब रूल क्या है तो आपको अपने आप पता लग जाएगा कि कैसे डायरेक्शन निकालनी है। वैसे तो आशा करता हूं कि इस स्टेज पर आके आप लोगों को डायरेक्शन लिखनी तो आती ही होगी, है ना जी। हाँ, तो चलो आ जाओ। तो राइट हैंड थंब रूल की बात हो गई, torque की वैल्यू आर क्रॉस एफ हो गई। अगर इसको मैं सिंप्लीफाइड फॉर्म के अंदर थोड़ा सा बनाता तो मैं इसको कैसे बना सकता था, ध्यान देना। मैंने आपको ऐसे बोला कि भाई देखो ये हमारा पॉइंट ओ, ये हमारा आर वेक्टर, क्यों? क्योंकि इस वाले पॉइंट के ऊपर हम लोग फोर्स लगा रहे थे इस डायरेक्शन में एफ। तो बहुत ध्यान से समझिएगा कि असल में पहले तो है ना वेक्टर का एंगल जो है ना लोग वही गलत ले लेते हैं, लोग इसको एंगल मान लेते हैं, एंगल बिटवीन टू वेक्टर्स, ये गलत है भाई। वेक्टर्स को टेल टू टेल कनेक्ट होना पड़ता है एंगल बताने के लिए, तो इन वेक्टर्स को पहले टेल टू टेल कनेक्ट किया, तो basically this is your R vector. अब आई बात समझ में, टेल टू टेल कनेक्ट होने के बाद, और इसीलिए एंगल जो है थीटा वो ये है। ठीक है, अब ये थीटा की वैल्यू आपको पता लग रही है। अगर ध्यान देंगे तो अगर वो एंगल थीटा है तो ये एंगल भी थीटा होगा, और इसका मतलब ये वाला कंपोनेंट are का हम लोग इजीली कर सकते हैं। आर के दो कंपोनेंट, आर का एक कंपोनेंट है आपका आर कॉस थीटा, एक कंपोनेंट है आपका आर साइन थीटा। अब आप बताओ मुझे कौन सा काम आ रहा है? सर यहाँ तो आर एफ साइन थीटा लिखा है तो आर साइन थीटा काम आ जाएगा, वेरी नाइस। तो इसीलिए हम लोग ऐसा बोल सकते हैं कि जो फोर्स के परपेंडिकुलर वाला कंपोनेंट है ये आपके काम का है, इसे हमने आर परपेंडिकुलर बोल दिया। और torque को हमने कैसे डिफाइन किया, R perpendicular times of F. आई बात समझ में, कैसे डिफाइन किया, R perpendicular times of F. अब इट इज नॉट नेसेसरी कि मैं आर का ही कंपोनेंट करूं, हमारी अगर इच्छा हो और हमें चीजें समझ में अच्छे से आती हो तो हम फोर्स का कंपोनेंट भी कर सकते हैं। तो मैंने फोर्स का कंपोनेंट कर दिया, मैंने बोला ठीक है मैं जो आर है उसके कंपोनेंट ना करके इस बार फोर्स का कंपोनेंट करूंगा जो आर के परपेंडिकुलर है। तो मैंने आर के परपेंडिकुलर फोर्स का ये वाला कंपोनेंट देखा, ये देखो, और एक कंपोनेंट ये होगा जो आर के अलोंग होगा। तो ये कंपोनेंट क्या होगा, एफ कॉस थीटा जो अलोंग आर है, और ये कंपोनेंट क्या होगा, एफ साइन थीटा जो परपेंडिकुलर टू आर है।
समझ गए? दोनों के कंपोनेंट एक साथ मत कर देना कि आर का भी परपेंडिकुलर कर दिया, एफ का भी परपेंडिकुलर कर दिया, बंटा धार कर दिया, ऐसा नहीं करना है। दोनों के ही कंपोनेंट कर दिया तो खेल खत्म, फिनिश, खलास, सब हो गया फिर, ओके टाटा बाय बाय, वही जो होता है ना वही वाला। तो इसीलिए ध्यान से कंपोनेंट करना है, दोनों के कंपोनेंट कर दिया स्टाइल मारने के चक्कर में मैं इसका भी करूंगा इसका भी करूंगा, मल्टीप्लाई कर दिया, हो गया खेल खत्म। तो इसीलिए ध्यान से। तो हमने यहाँ क्या बोला, F sine theta is basically F perpendicular. तो यहां से जो और आंसर आएगा अब क्या आ जाएगा, F perpendicular times of R. Direction तो आपको पता ही है कि राइट हैंड थंब रूल से मिलेगी। तो सर अब वो भी बता दो राइट हैंड थंब रूल जो आप बता रहे हो। तो जिस पॉइंट के अबाउट आप लोगों को torque निकालना है उस पॉइंट से आर वेक्टर की तरफ उंगलियां करें और फोर्स की डायरेक्शन में घुमाएं। तो बताइए क्या मैं फोर्स की डायरेक्शन में घुमा सकता हूं? नहीं। तो क्या उंगलियों को ऐसे करना पड़ेगा? हाँ, फोर्स उधर लग रही है तो फोर्स की डायरेक्शन में उंगलियों को घुमाया, अंदर की तरफ मेरे torque की डायरेक्शन जो है वो आ चुकी है। यही चीज तो देखनी है। तो torque की डायरेक्शन अंदर की तरफ, यानी कि अगर इसके अंदर हम लोग torque लिखेंगे तो माइनस के कैप, ठीक है। तो अगर क्रॉस लगा हुआ है तो समझ जाइए कि इनवर्ड्स है, और अगर डॉट लगा हुआ है तो समझ जाइए कि आउटवर्ड्स है। आई बात समझ? सारा खेल इनवर्ड्स आउटवर्ड्स का ही है, है ना। क्रॉस है तो इनवर्ड्स है, डॉट है तो आउटवर्ड्स है। तो आप लोगों को ये चीजें समझ में आनी चाहिए। हो सकता है आई कैप जे कैप भी हो, उसमें क्या हो गया। मान लो मैं आपको इस तरह से बोलूं कि भाई मेरा ए वेक्टर जो है वो तो अंदर है, है ना, इस केस में बाहर है, और बी वेक्टर मान लो इधर है। अब बताओ किधर आएगी ए क्रॉस बी की डायरेक्शन? तो सर ए तो बाहर था और बी इधर था, टुई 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 टुई, तो हमारी डायरेक्शन आप लोगों के सामने है, ये हमारी डायरेक्शन आ चुकी है ए क्रॉस बी। तो जे कैप भी आ सकता है, मतलब ऐसा कुछ नहीं है क्या इनवर्ड और आउटवर्ड ही आता है, जे भी आ सकता है, माइनस जे भी आ सकता है, प्लस आई भी आ सकता है, माइनस आई भी आ सकता है। सारे डायरेक्शन जो है वो पॉसिबल है, डिपेंडिंग कि आपकी फोर्सेज जो है वो कैसे लग रही है, ठीक है। तो वेक्टर मल्टीप्लीकेशन करना है, वेक्टर है, समझ गए। अच्छा, इसकी यूनिट जो है ना वो बहुत ही सुंदर होती है। अगर हम लोग इसकी यूनिट के बारे में बात करते हैं तो इससे सुंदर यूनिट जो है ना वो मैंने कभी नाम नहीं सुना। फोर्स होती है न्यूटन में, आर होता है मीटर में, और इसीलिए इसकी यूनिट होती है बेटा एनएम। देख रहे हो कितनी प्यारी यूनिट है आपके सर का नाम, ठीक है। तो इसकी यूनिट क्या हो गई बेटा, एनएम, न्यूटन मीटर। आई बात समझ, समझे? अगर सीजीएस यूनिट लिखनी है तो बोलो न्यूटन का क्या हो जाएगा सर, न्यूटन का डायन हो जाता है और मीटर का सेंटीमीटर हो जाता है, तो डाइन सेंटीमीटर बन जाता है, ठीक है। हाँ, तो सारी चीजें लिख सकते हो। और अगर आप लोग इसकी डायमेंशंस लिखना चाहो तो आप लोग वो भी लिख सकते हो। डायमेंशंस कैसे लिखें सर? डायमेंशंस न्यूटन की बोलो M L T minus two और मीटर की बोलो एल, तो क्या आ जाती है M L two T minus two. अरे ये डायमेंशन तो एनर्जी के साथ वर्क डन के साथ मैच करती है, बिल्कुल करती है। तो torque has that same dimensions as energy and work. तो इन बातों का भी ध्यान रखना। एनर्जी कैसी भी हो, फिर चाहे पोटेंशियल हो, चाहे काइनेटिक हो, चाहे हीट एनर्जी हो, whatever be the type of energy, the dimensions will match. इन बातों का खास ध्यान रखना है। ऐसे क्वेश्चंस कई बार पूछे गए हैं कि इन क्वांटिटीज के अंदर बताओ किस किस की सेम है। लोग बोलते हैं torque तो बिल्कुल ही अलग है, एनर्जी तो बिल्कुल ही अलग है, काहे के सेम?
तो ये चीजें आप लोगों को देखनी होती है एग्जाम के अंदर कि क्या पूछा जा रहा है, क्या क्या अपने को बताना है। तो आर परपेंडिकुलर एफ बताओ, एफ परपेंडिकुलर आर बताओ, एक ही बात है, ठीक है, किसी का भी कंपोनेंट कर लो, है ना। तो एक तो torque की ये वाली डेफिनेशन हो गई हमारे पास। दूसरी जो डेफिनेशन हम लोग लिखते हैं बेटा torque की, ऐसे सेकंड डेफिनेशन उसे बोलते नहीं है, पर रोटेटिंग बॉडीज की जब हम लोग बात करते हैं तब हम लोग torque को थोड़ा सा अलग तरह से डिफाइन करते हैं, ठीक है। हाँ, तो हम लोग torque को अलग तरह से थोड़ा सा डिफाइन करते हैं, क्योंकि जैसे हमारा फोर्स जो है ना बेटा वो एम ए होता है, एफ को हम लोग क्या लिखते हैं, एम ए लिखते हैं, and this is derived from where, F equals to D P by D T, ठीक है ना भाई। हाँ, इसी तरह से हम लोग जब torque को डिफाइन करते हैं तो हम लोग torque को मास की जगह तो आ जाता है बेटा आपका मोमेंट ऑफ इनर्शिया आई, और एक्सेलरेशन की जगह आ जाता है आपका एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा। तो कुछ इस तरह से हम लोग torque को आराम से डिफाइन कर पाते हैं। और असल में जो इसके पीछे लॉ है, that law is F is equal to D L by D T. तो अगर यहाँ पर आपका लीनियर मोमेंटम यूज आ रहा था तो यहाँ पर आपका मतलब एफ की जगह यहाँ पर टाउ कर दूं, एफ लिख दिया मैंने वापस, तो टाउ इज इक्वल टू क्या हो गया बेटा, D L by D T. तो एफ की जगह टाउ आ गया, मोमेंटम की जगह एंगुलर मोमेंटम आ गया एनालॉजी से। अब एल के बारे में क्योंकि अभी हम लोग नहीं पढ़ रहे हैं एंगुलर मोमेंटम के बारे में, तो इसीलिए मैं उसको डिराइव आपको नहीं करके बता रहा हूं। तो इस concept को याद रखें, tau equals to I alpha, ठीक है। Yes, so this is the definition जो एक और आप लोगों को पता होनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आप लोगों को बोलूं कि मेरे पास में मान लेते हैं कि एक इस तरह से रॉड है, और ये जो रॉड है हमारे पास, ये वाली रॉड इस एंड से एकदम हिंज कर रखी है हमने, ठीक है। तो if the rod is hinged, rod का मास आप लोगों को बेटा क्या दे रखा है, let's say the mass is m, length is L. तो बोलो अगर इस रॉड को हम यहां से ऐसे हिंज कर देंगे, क्या ये नीचे जाएगी? हाँ सर जाएगी। अगर यहाँ से इस तरह से छोड़ेंगे, रिलीज करेंगे एक तरफ से हिंज करके, तो ऐसे घूमेगी ड्र ड्र ड्र। ये जो रॉड का घूमना है, इस रॉड के घूमने का कारण है इस पे लगने वाला एमजी का torque. तो हमसे तो अल्फा की वैल्यू पूछी थी, हमसे किसकी वैल्यू पूछी भाई? अल्फा की जो वैल्यू है वो वो पूछी कि भाई find the value of alpha. तो इसके लिए आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया लिखना आना चाहिए रॉड का। रॉड का मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा भाई? एंड के about M L square by three. तो हमने बोला कि भाई फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, या अपन तो सीधे torque equals to I alpha लिखो। तो हमने लिखा tau is equal to I alpha. Tau की वैल्यू क्या हो गई भाई? एम जी का torque, डिस्टेंस यहां से एल बाई टू, तो ये डिस्टेंस हो गई एम जी के साथ में एल बाई टू, क्योंकि एम जी घुमा रहा है और तो कोई फोर्स है नहीं। और आई अल्फा का मतलब आई की वैल्यू बोलो भाई इस वाले एंड से क्या होती है sir? M L square by three होती है, इनटू अल्फा कर दो तो यहाँ से आपको अल्फा का वैल्यू भी मिल जाएगा। एम ने एम को मारा, एक एल ने एक एल को मारा, तो अल्फा की वैल्यू क्या आ गई देखो, three G by two L. ये लो, आपके सामने आपका आंसर आ गया। वैसे कोई तेरे को डिस्क दे देता, कोई रिंग दे देता, कोई भी चीज दे देता, कर सकता था ना आराम से। अब इसकी हिंजिंग यहां से ना करके एल बाय फोर पे कर दें, उसके हिसाब से निकाल लेना भाई, पोजीशन देख के क्या ऐसी बड़ी बात हो गई। तो इन बातों को आपको समझना होता है कि कैसे कैसे क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जा सकते हैं, है ना, और कैसे हम लोग torque को अलग-अलग तरीकों से डिफाइन कर सकते हैं। ठीक है, अब जो सवाल आप लोगों से एग्जाम्स वगैरह के अंदर पूछते हैं, है ना, जिस वैरायटी के सवाल हम लोगों से पूछे जाते हैं उसके अंदर बेटा पहली जो वैरायटी आपसे पूछी जाती है neet के अंदर, वो जो वैरायटी है, अब ये pyqs का सेशन जो है वो आ गया उसका, है ना, तो ध्यान देना। सबसे पहली वैरायटी आपसे पूछी जाती है जिसमें आपसे यूज किया जाता है tau is equal to R cross F directly. इसका मतलब क्या हुआ, पहले पूछा भी गया है, डेटा चाहे मैच ना करे पर आप लोगों को सवाल करना आना चाहिए, क्योंकि एग्जाम में जो आपका सवाल आएगा वो बिल्कुल एज इट इज सवाल आएगा, मतलब concept सेम होगा। तो इसीलिए tau equals to R cross F में क्या किया जाता है, आपको एक आर वेक्टर जो है वो दे दिया जाता है। Let's say it is two I cap plus three J cap plus five K cap. हो सकता है कि डेल्टा आर आप लोगों को निकालना हो तो आर वन आर टू आपको दे दिया जाएगा। Let's say it is four I cap plus five J cap plus seven K cap. तो यहां से आप लोग डेल्टा आर इजीली निकाल सकते हैं। और साथ में आप लोगों को बोला जाएगा कि बॉडी का मास इतना है और उसके ऊपर फोर्स हम लोग इतनी लगा रहे हैं, तो let's say the force which is acting is equal to three I cap minus four J cap plus six K cap. ये हमारे पास में फोर्स एक्टिंग जो है वो भी बता दी और बोला कि torque निकालो, torque acting on the object. तो जब आप लोग डेल्टा आर निकालेंगे वहीं से आप लोगों को आर वेक्टर मिलेगा। तो पहली वैरायटी neet के अंदर जो आपसे पूछा जाता है ये वही है। तो हमने बोला डेल्टा आर की वैल्यू हमने निकाल ली, four minus two, five minus three, seven minus five, सब आ गए two, I cap, J cap और के कैप। और फिर हमने एफ के साथ में क्या लिया, इसका क्रॉस, तो आर क्रॉस एफ करना था मुझे, क्या करना था, आर क्रॉस एफ। तो हमको पता है क्रॉस प्रोडक्ट कैसे निकालते हैं, आई जे के लिखते हैं और उसके बाद में इनकी फिलिंग करते हैं। पहले आर आएगा क्या एफ, आर। तो ये बात ध्यान रखना, गलती से भी पहले एफ मत भर देना। तो आर में क्या है सब कुछ टू टू टू, एफ में क्या है तीन माइनस चार, साइन का ध्यान रखना अच्छा है। और उसके बाद में अप्लाई करें क्रॉस प्रोडक्ट का फंडा, आई कैप सबसे पहले लिखें, टू सिक्स ज़ा twelve, minus two into minus four is minus eight, तो ये हो गया आठ। माइनस करो, जे कैप लगाओ, जे कैप लगाओ तो टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व माइनस टू थ्री ज़ा सिक्स, प्लस लगाओ के कैप लिखो, two into minus four minus eight, two into three minus six. जैसा आप लोग देख सकते हैं, इसको सॉल्व करने से अब आपका आंसर आ जाएगा। ये कितना हो गया भाई, ट्वेंटी आई कैप, बारह माइनस छह तो छह, minus six J cap, minus छह माइनस आठ माइनस चौदह माइनस फोर्टीन के कैप। लो, इस प्रकार से आप लोग आपके आंसर्स निकाल सकते हैं torque की कैलकुलेशन में। तो ये पहली वैरायटी है जो आपसे torque के क्वेश्चन में पूछी जाती है।
ठीक है, दूसरी जो वैरायटी है जिसकी हम लोग बात कर रहे हैं, the second variety that we are talking about, जैसे मान लो आप लोगों को ऐसा बोल देंगे, है ना, वापस से neet का ही सवाल है जो मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। जैसे मान लेते हैं कि हमें ऐसा कुछ दे दिया कि हमारे पास में एक हॉलो सिलेंडर है, हमारे पास क्या है, हॉलो सिलेंडर है, और इस हॉलो सिलेंडर के ऊपर हमने रस्सी लपेट रखी है और रस्सी से लेट से we are applying a force F और हॉलो सिलेंडर का रेडियस आप लोगों को आर दे देंगे, ठीक है। और आप लोगों को बोलेंगे कि अगर ये हॉलो सिलेंडर एफ फोर्स लगाने से घूमता है तो अल्फा की वैल्यू क्या होगी, किसकी वैल्यू निकालने को बोलते हैं, अल्फा की वैल्यू निकालने को बोलते हैं। तो अब ऐसे में अल्फा कैसे निकालें सर? अल्फा निकालने का सीधा तरीका क्या लिखेंगे भैया, tau is equal to I alpha. अब अगर ये हॉलो सिलेंडर है तो hollow cylinder behaves like a, पता नहीं सर, रिंग, याद रखना, solid cylinder is a disc, उसे चपटा कर दिया करो, कोई भी ऐसी चीज मिले तो चपटा करो, हॉलो सिलेंडर को चपटा किया तो रिंग, सॉलिड को चपटा किया तो डिस्क, वही चीज यहाँ पे। तो tau equals to I alpha, tau किसके कारण, इस वाली फोर्स के कारण, तो टाउ की वैल्यू लिखो सबसे पहले एफ इंटू आर, ठीक है, ये डिस्टेंस आर हो गई ना, तो आर क्रॉस एफ, अंदर की तरफ torque है, डायरेक्शन भी निकाल सकता है, is equal to I alpha. I बोलो जल्दी से, आई क्या होगा इसके अबाउट, अरे बोल, अभी तो बताया रिंग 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 मतलब M R square by two है, नहीं sir M R square, very good, तो मास इसका एम है, ठीक है, इंटू अल्फा। तो बोलो भाई यहां से अल्फा की वैल्यू क्या आ गई, एक आर से एक आर कट गया, तो हमारे पास क्या आ गया, F upon M R. Check करो, अब कुछ आपको एफ की वैल्यू दे देना, तीस चालीस पचास न्यूटन, वो पुट कर देना, मास दे दें वो कर देना, आर दे दें आर पुट कर देना, बिग डील, अल्फा आ गया। आ गई बात समझ? हाँ, एम एल वाली टर्म गई, समझ में आ गया, दिख गया सबको, बस और क्या हो गया क्वेश्चन, कौन सी बड़ी बात हो गई। तो ऐसे आप लोगों से अल्फा की वैल्यू भी निकलवाई जा सकती है, ठीक है। तीसरी वैरायटी जो इसमें हम लोगों से पूछी जाती है, that third variety is basically equilibrium type के प्रॉब्लम्स जब हमसे torque के पूछे जाते हैं, ठीक है। इक्विलिब्रियम टाइप के प्रॉब्लम्स के अंदर आपसे क्या करते हैं, जैसे मान लो इस तरह से आपको कोई रॉड वगैरह दे दी गई, ठीक है ना। अब ये जो रॉड आप लोगों को दे दी गई है, इस वाली रॉड के अंदर बोलेंगे कि multiple forces are acting at different different places. अपन ऐसा मान लेते हैं कि हम लोगों ने इस वाले पॉइंट पे लेट से साठ न्यूटन की फोर्स लगा दी और इस वाले पॉइंट के ऊपर लेट से हम लोगों ने फोर्टी न्यूटन की फोर्स लगा दी, ठीक है। रॉड जो है उसके पास मास वास नहीं था, मासलेस थी, या चलो मैसिव भी मान लो, तो मैंने मान लिया रॉड का मास जो है वो लेट से इट इज दस किलो है ना, या चलो हल्की सी रॉड ले लेते हैं, एक किलो की रॉड ले लो, रॉड आपको एक किलो की दे रखी है और लेंथ जो है ये इसकी मान लेते हैं दस मीटर दे रखी है। आपको ऐसा बोला जाता है कि हम कितनी फोर्स लगाएं और किस पोजीशन पर लगाएं, किसी एक एंड से पोजीशन दे देंगे। तो लेट से कि इस एंड से आपसे पूछ लिया कि ओ एंड से कितनी डिस्टेंस के ऊपर हम लोगों को फोर्स लगानी चाहिए जिससे कि ये वाली रॉड जो है इक्विलिब्रियम में रहे।
ठीक है ना। तो इक्विलिब्रियम का मतलब हमारे लिए क्या हो जाना चाहिए? अब इक्विलिब्रियम का मतलब हमारे लिए होता है कि टाउ नेट की वैल्यू क्या हो, जीरो, और उसके साथ साथ एफ नेट की वैल्यू भी क्या हो हमारे लिए, जीरो। तो टाउ नेट एफ नेट दोनों जीरो करने होता है, ठीक है। मास अगर एक किलो दे रखा है तो एम जी बी इस पे लग रहा होगा एकदम सेंटर पे, यूनिफॉर्मली मैसिव दी हुई होती है, तो ये दस न्यूटन की फोर्स यहाँ से और लग गई। तो आप लोग अब मेरे को ये बताएंगे कि मुझे ऊपर से कितनी फोर्स लगानी पड़ेगी जिससे कि इसकी बैलेंसिंग हो जाए। जल्दी बताओ, how much force should I apply from the top जिससे कि बैलेंस हो जाए। बोलो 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 बोलो। हाँ सर, चालीस और साठ ऊपर सौ लग रही है, नीचे दस मिल रही है, तो हमें कितनी लगानी चाहिए सर? हमें नब्बे की लगानी चाहिए, तब जाके कुछ काम होगा, ठीक है। तो हमने मान लो नब्बे न्यूटन की फोर्स जो है वो लगाई, और वो नब्बे न्यूटन की जो फोर्स है वो हमने यहाँ से लगा दी। तो this is the direction, downwards लगाएंगे तभी कुछ काम चलेगा। तो this is your ninety newton force which is acting at a distance x, ठीक है। इस एंड से डिस्टेंस निकालनी थी इसलिए। और अब यहां से जो डिस्टेंस हो गई वो क्या हो गई, टेन माइनस एक्स। मुझे लोकेशन नहीं पता कहाँ लग रही, समझ में आ गया। अच्छा, दस न्यूटन जो लग रहा था वो कहाँ लग रहा था? वो लग रहा था सर पांच मीटर पे, दोनों तरफ से ही उसकी डिस्टेंस तो हमारे पास पांच मीटर ही है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आ गई बात समझ। अब जब हम लोग इसके अंदर नेट torque लिखते हैं तो उस नेट torque को जीरो कर दिया जाता है। तो you have to write the net torque zero. आप किसी भी पॉइंट को चूज कर सकते हैं, आप चाहो तो सेंटर के अबाउट करो, चाहो तो ओ के अबाउट करो, चाहे तो इसके अबाउट करो, चाहो तो इसके अबाउट करो, दुनिया के हर पॉइंट के अबाउट नेट torque जीरो आता है अगर कोई भी बॉडी इक्विलिब्रियम में होती है, तो इस बात को ध्यान रखें, ठीक है। तो मैंने ओ के अबाउट ही नेट torque को जीरो करने का सोचा, उसी के अबाउट जीरो कर देता है। तो tau net about O should be equal to zero. तो चलो और torque लिखते हैं। साठ न्यूटन का torque तो जीरो हो ही गया। इससे आगे बताओ ये डिस्टेंस कितनी है? सर ये डिस्टेंस x है, नीचे की तरफ फोर्स है तो आर क्रॉस एस नीचे, अंदर की तरफ नाइनटी एक्स है ना, ये हो गया नाइनटी एक्स क्रॉस। हम लोग डॉट को पॉजिटिव मान के चलेंगे और क्रॉस को हम लोग नेगेटिव मान के चलेंगे, बाद में हम लोग साइन पुट कर देंगे। एक डायरेक्शन सेंस तो पकड़ना पड़ेगा। अब कौन आया सर? उसके बाद आर क्रॉस एफ नीचे आई दस न्यूटन वाली, ये भी क्रॉस है, तो टेन इंटू फाइव क्रॉस। इसके बाद कौन आया सर? ये आर क्रॉस एफ, अब ऐसे करना पड़ेगा बाहर फोर्टी, और फोर्टी जो है वो पूरे दस मीटर के ऊपर लग रही है, तो प्लस कितना हो गया भाई फोर्टी इंटू टेन, और ये थी हमारे पास डॉट, ठीक है। तो ये कितना हो गया हमारे पास फोर हंड्रेड, ठीक है ना, और ये दोनों नेगेटिव थे तो इधर चले गए, should be equal to ninety x plus ये कितना हो गया बेटा फिफ्टी, तो यहां से हमारे पास आ गया three hundred and fifty is equal to ninety x, zero से जीरो कट गया, तो आपके एक्स की पोजीशन आ गई thirty five by nine metre.
यस, यही आपका आंसर है। वापस चेक कर ले, फोर्टी टेन से चार सौ पॉजिटिव माना था इसको, इन दोनों को इधर ले गए, नेगेटिव होंगे क्योंकि क्रॉस है, इधर तो जीरो था, दोनों ऐड हो जाएंगे, ठीक है। हाँ, तो नाइनटी एक्स प्लस फिफ्टी, फिफ्टी इधर गया तो थ्री फिफ्टी रह गया, तो नाइनटी एक्स जीरो से जीरो गया, थर्टी फाइव बाई नाइन। यहाँ पे आपको लोकेशन मिल गई कि एक्स की जो वैल्यू है वो कितनी है, थर्टी फाइव बाई नाइन मीटर पे अगर हमने नब्बे न्यूटन का फोर्स लगाया तो हम इक्विलिब्रियम में रख पाएंगे, अदरवाइज हम इक्विलिब्रियम में इस रॉड को नहीं रख पाएंगे। सिंपल सी कहानी, इजी सी कहानी, ठीक है। हो सकता है कभी वो आपको ऐसे ब्रिजेस लगा के दे दें तो नॉर्मल लगा देना ऊपर। हो सकता है कि वो इसी तरह के क्वेश्चंस के अंदर आप लोगों को ऊपर से ऐसे रस्सी बांध के दे दें और रस्सी बांध के यहाँ पर एक रॉड बांध दें, तो टेंशन लगा देना ऊपर, कौन सी बड़ी बात हो गई, है ना भाई। यहाँ मान लो टेंशन टी वन आ गई, यहाँ मान लो टेंशन टी टू आ गई, फिर torque बैलेंस कर लेना जिस भी पॉइंट के अबाउट लिखा हुआ हो। तो there can be n number of ways जिसमें एक ही तरह के क्वेश्चंस को बार-बार पूछा जा सकता है। ये भी उनमें से ही एक क्वेश्चन है, तो इसलिए बोल रहा हूँ इन सब चीजों को बहुत ध्यान रखें। बहुत इजी इजी क्वेश्चन बनते हैं, अगर ये concept क्लियर है तो आशा करूंगा कि किसी का भी ये क्वेश्चन जो है वो अब गलत ना हो, ठीक है। और इसी के साथ इस क्लास को हम लोग यहीं विराम देते हैं। Thank you so much guys, ऐसे ही पढ़ते रहें, मुस्कुराते रहें, एग्जाम बहुत करीब है, एग्जाम की तैयारी पूरी रखें, अच्छे से अपने आप को रखें। इस समय अपनी तबीयत किसी भी हाल में खराब ना होने दें, बाहर का खाना पीना ना खाएं, घर के अंदर रहें, अपने अच्छे से बिना किसी दिक्कत के अपने एग्जाम की तैयारी करें। Till then bye bye, see you, take care, sayonara and जय हिंद।